अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके लिए हेल्दी रेसिपी लेकर आई हूँ, वो है मसाले काले चने। आप इसे इफ्तारी में या snacks में बनाकर खा सकते हैं। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए और अगर आपको पसंद आई है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिए। तो चलिए देखते हैं मसाले काले चने बनाना। मैं एक सॉसपैन में थ्री टेबलस्पून तेल डालकर गरम कर रही हूँ। तेल गरम होते ही इसमें वन टीस्पून ज़ीरा, तीन बारीक कटी हुई हरी मिर्च डालकर अच्छी तरह पाँच से दस सेकंड्स तक भून लीजिए। आप हरी मिर्च का क्वांटिटी अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब हम इसमें डाल देंगे वन टीस्पून धनिया पाउडर और साथ ही इसमें वन थर्ड कप के करीब पानी ऐड कर देंगे ताकि हमारे मसाले जले नहीं। इसे अभी अच्छी तरह मिला देंगे। अब हम इसमें नमक वन टीस्पून और वन टीस्पून लाल मिर्ची पाउडर ऐड कर देंगे। साथ में खटास के लिए वन थर्ड टीस्पून Amchur powder डालेंगे। हाफ़ टीस्पून ज़ीरा पाउडर, हाफ़ टीस्पून Garam masala powder और हाफ़ टीस्पून Kasuri methi डालकर अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। अभी मैं डाल रही हूँ बॉईल किए हुए काले चने। मैं इसे pressure cooker में गलाकर रख ली थी। अब ये चनों को सारे मसालों के साथ अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे और इसे कवर करके पानी सूखने तक पका लेंगे। ये देख सकते हैं चनों का पानी अच्छी तरह ड्राई हो गया है। अब हम इसमें शामिल करेंगे वन टेबलस्पून नींबू का रस, एक मीडियम साइज़ की बारीक चॉप की हुई प्याज, एक मीडियम साइज़ का कटा हुआ टमाटर और मुट्ठी भर हरा धनिया डालकर अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। अगर आपको प्याज और टमाटर नहीं पसंद तो कोई बात नहीं, आप अवॉइड कर सकते हैं। सिंपल आप चना मसालों के साथ बनाकर खा सकते हैं। ये देखिए हमारे मसाले चने बनकर तैयार हो गए हैं। चलिए अब इसे डिश आउट करेंगे। माशाअल्लाह हमारे मसाले काले चने डिश आउट करने के बाद और भी ज़बरदस्त दिख रहा है। थोड़े से धनिया पत्ता के साथ गार्निश करेंगे। मैं इसे इफ्तारी में बनाई थी और टेस्ट में लाजवाब बना था। आप इसे ज़रूर ट्राई करिए। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। और हाँ, आपके वैल्यूएबल कमेंट्स ज़रूर दीजिए। जज़ाकल्लाह इस वीडियो को देखने के लिए। फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।